Welcome to my channel. दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही खास है जो कि अपने सफ़ेद बालों से परेशान हैं। आजकल तो सफ़ेद बालों की परेशानी कम उम्र में भी देखी जा रही है दोस्तों। कुछ के बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद हो जाते हैं और कुछ के उम्र के साथ साथ सफ़ेद होने लगते हैं, जो कि बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। हमें भी लगता है हमारे बाल काले दिखें। तो घर पर बहुत ही बढ़िया नेचुरल तरीके से हेयर डाई बनाना बता रही हूँ, जिसका आपको 100 परसेंट रिजल्ट मिलेगा। तो इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपको लेना है नारियल के छिलके। ये वही नारियल के छिलके हैं दोस्तों जिसे ज़्यादातर हम लोग नारियल छीलने के बाद फेंक देते हैं, परंतु अब आप कभी भी नारियल के छिलकों को ना फेंकें दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसे नेचुरल हेयर डाई बना सकते हैं और इस हेयर डाई को आपको अपने बालों पर लगाने से कोई भी नुकसान नहीं होगा। नारियल के छिलके हमारे बालों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, इसलिए आप बेफिक्र होकर इस होममेड हेयर डाई को ट्राई कर सकते हैं। आपको इसे कब लगाना है दोस्तों ये भी मैं वीडियो में बताऊंगी। तो यहाँ पर मैंने एक नारियल के छिलकों को इस तरह से निकाल लिया है और आपके यहाँ भी सबके यहाँ ही नारियल आता रहता है। तो अब जब भी नारियल आप लोग लें दोस्तों और उनके छिलके को संभाल कर रखें। आपको क्या करना है, नारियल के इन छिलकों को, इन जटा को नारियल की आपको जलाना है और जलाकर हमें इसका पाउडर तैयार करना है। आप चाहें तो जो हम नेचुरल हेयर डाई बना रहे हैं, जो पाउडर बना रहे हैं दोस्तों, इसे ज़्यादा बनाकर आप स्टोर करके रख सकते हैं ताकि रोज़-रोज़ आपको इतनी मेहनत करना ना पड़े। मैं हमेशा अपने बालों के लिए इसी तरह से नारियल के छिलकों को जलाकर इसकी जो भस्म होती है उसे तैयार कर लेती हूँ। जलाने के दो एक तरीके बता रही हूँ दोस्तों। आप चाहें तो गैस के ऊपर कोई भारी बर्तन रख दें। यहाँ पर मैंने लोहे की भारी कढ़ाई रखी दोस्तों, क्योंकि थोड़ा सा भारी तले का जो बर्तन होता है वो ज़्यादा बेस्ट रहता है, तो बर्तन हमारा जलने नहीं पाता है। थोड़ा सा इस काम को सावधानी पूर्वक ही करें दोस्तों, बच्चों को थोड़ा दूर रखें। ये देखिए, तो थोड़ा सा क्या होता है, नारियल के छिलके सूखे होते हैं तो कई बार थोड़ा सा आग पकड़ लेते हैं वो और बुझ भी जाता है तुरंत। मैं बड़े चम्मच की सहायता से इसे दबाती जा रही हूँ और अब मैंने इस कढ़ाई को अपने बाहर ले आई हूँ, किचन से बाहर ले आई हूँ, क्योंकि किचन में बहुत ज़्यादा धुआं हो रहा था। तो आप चाहें तो इस काम को अपने घर के बाहर भी कर सकते हैं, आंगन में कर सकते हैं, ताकि धुआं ना उड़ने पाए। तो ये देखिए, इस तरह से नारियल की जो जटा है वह इस तरह से सुलग रही है और बहुत ही बढ़िया इसकी जो राख है, इसकी जो भस्म है दोस्तों, यही हमारे बालों को काला करने के लिए काम आएगी। तो इस तरह से ये जो भस्म है थोड़ा-थोड़ा आप चलाते जाएं ताकि कहीं-कहीं जो नारियल के छिलके रह गए हैं वो अच्छी तरह से जल जाएं और उनका पाउडर तैयार हो जाए। थोड़ा सा ठंडा कर लें, अभी भी कहीं-कहीं आपको चिंगारी दिख रही होगी। तो इस काम को आप सावधानी पूर्वक करें, घर के बाहर करें, आंगन में बैठ कर करें ताकि ज़्यादा धुआं होने ना पाए। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, ये ठंडा हो जाए, थोड़ा चम्मच से मैं दबाती जा रही हूँ, तोड़ती जा रही हूँ दोस्तों, ताकि बड़े-बड़े टुकड़े न रहने पाए। अब आप देख सकते हैं करीब करीब ये पाउडर फॉर्म में आ गया है। अब थोड़ा ठंडा हो गया है, थोड़े मोटे तार वाली छन्नी ली है, आप देख सकते हैं। और अब आपको इसे छानना है ताकि नारियल की जो भस्म तैयार की है दोस्तों, इसके बड़े टुकड़े ना आने पाए। छान कर बढ़िया पाउडर बनाकर आप स्टोर करें। दो से तीन अलग अलग तरीके बताऊँगी दोस्तों कि आपको इसे अपने बालों पर कैसे लगाना। जिनके बाल पूरे सफ़ेद हो गए हैं वे भी इसे लगा सकते हैं, या फिर हम लोगों के जैसे हमारी उम्र के लोग जिनके कुछ कुछ बाल सफ़ेद होना स्टार्ट हुए हैं तो उनके लिए भी ये बहुत ही फायदेमंद है दोस्तों। क्या होता है, हमारे पूरे बाल अभी सफ़ेद नहीं हुए हैं, कुछ कुछ बाल जब हम किसी फंक्शन में जाते हैं, पार्टी में जाते हैं या घर से बाहर जाते हैं दोस्तों, और कुछ दो चार बाल आगे आगे के अगर सफ़ेद दिखाई देते हैं तो हमें बड़ा बुरा लगता है। और बाज़ार का हमें हेयर डाई बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। यदि आप केमिकल वाला हेयर डाई इस्तेमाल करेंगे तो आपके सारे बाल ही सफ़ेद हो जाएंगे। उससे बेस्ट है दोस्तों कि हम घर पर बना हुआ इस homemade natural hair dye का इस्तेमाल करें, इससे हमारे बाल काले हो जाएंगे। परंतु दोस्तों आपको ये काम कब करना है, जैसे मान लीजिए आप कहीं जा रहे हैं और आपको लग रहा है तैयार होते समय कि अरे हमारे कुछ बाल सामने सामने के सफ़ेद दिख रहे हैं, तुरंत आप एक चम्मच नारियल की भस्म लें, नारियल के छिलकों का ये पाउडर लें, इसमें आपको मिलाना है एलोवेरा जेल या फिर आप नारियल तेल भी मिला सकते हैं, मैं उसके साथ भी बताऊंगी। परंतु पार्टी में जाना है, हम लोग तेल लगाना पसंद नहीं करते हैं घर से बाहर जब जाते हैं दोस्तों, तो एलोवेरा जेल लगाकर आप इसे मिक्स करके इसका पेस्ट बना लें। और जहाँ जहाँ आपके बाल सफ़ेद हैं दोस्तों, आप ब्रश की मदद से, हाथों की मदद से इसे वहाँ पर लगा लें। आप आसानी से देखेंगे 10 मिनट के अंदर ये सूख जाएगा एलोवेरा जेल। आप कंघी कर लें, आपके जहाँ जहाँ के बाल सफ़ेद पट्टी थी या कुछ चार पांच बाल सफ़ेद थे वे बिल्कुल ही काले दिखेंगे। तो हम हेयर डाई करने से जो बाज़ार का आता है केमिकल वाला, उस डाई को करने से भी बच जाते हैं। तो मुझे तो ये सबसे बेस्ट लगता है एलोवेरा में नारियल की भस्म को मिक्स करके लगाना। हाँ, ये ज़रूर है दोस्तों, ये परमानेंट नहीं है। जब आप हेयर वॉश करेंगे दोस्तों तो यह निकल जाता है, परंतु आपके बालों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा और हमारा काम भी हो जाएगा। तो जब भी आप घर से बाहर जाएं और आपको ऐसा लगता है दोस्तों कि बालों को काला करना है तो ये तरीका भी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप नारियल की भस्म लें, आप चाहें तो इसमें एक चम्मच नारियल का तेल, नारियल का तेल हम सबके घर पर होता है, पूरे समय होता है दोस्तों, तो आप नारियल के तेल में इस भस्म को, नारियल की जटा का पाउडर को मिक्स कर लें और फिर आप अपने सफ़ेद बालों में जहाँ जहाँ आपको लग रहा है सफ़ेद बाल हैं वहाँ पर इसकी टचिंग कर लें। हाथों की सहायता से, ब्रश की सहायता से आप इसे लगाकर 10 मिनट तक के रखें। आप उसके बाद कंघी करेंगे तो आपको खुद को लगेगा वो सफ़ेद बाल बिल्कुल ही काले हो गए हैं। तो बहुत ही बढ़िया ये तरीका है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं, चलिए अब मैं अपने हस्बैंड पर ही इसे लगाकर दिखा रही हूँ। इनके कुछ बाल तो सफ़ेद हैं, कुछ तो काले हैं दोस्तों। और घर से जब बाहर जाना होता है तो ये बाल अच्छे नहीं लगते। हम नहीं चाहते कि हमारी उम्र का सबको पता चले दोस्तों, और आजकल तो उम्र से पहले ही बाल सफ़ेद होने लगे हैं। कुछ तो खान पान का है सवाल, कुछ तो प्रदूषण है, कुछ तो बालों की केयर नहीं करना है, ये सारे कारण हैं जो हमारा, हमारे बाल उम्र से पहले सफ़ेद होने लगे हैं। तो चलिए मैं अब इनके बालों पर आपको लगाकर बताती हूँ। ये देखिए कुछ कुछ सफ़ेद बाल हैं। अगर बाज़ार का केमिकल वाला डाई इस्तेमाल करेंगे ना दोस्तों तो पूरे बाल ही जो हैं वह सफ़ेद हो जाएंगे। उससे अच्छा तो ये है कि कुछ बाल सफ़ेद हैं तो हम इसे कैसे बचा सकते हैं। तो ये जो मैंने लगाया है दोस्तों, एलोवेरा के साथ लगाया है, तेल के साथ लगा सकते हैं आप, किसी भी तरीके से लगाएं, परंतु हम लेडीज़ यदि एलोवेरा के साथ लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इससे हमारे बाल चिपचिपे भी नहीं होंगे और हम किसी फंक्शन में, पार्टी में बहुत आसानी से जा सकते हैं। ना हमारे बाल सफ़ेद दिखाई देंगे दोस्तों और हमारा काम भी हो जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा है और नारियल के छिलकों का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कुछ भी वो नहीं है। बस एक बात का ध्यान रखें, जब भी आप इसे लगाएं तो हाथों में या वेजिटेबल पॉलीथीन पहन लें, ग्लव्स है तब तो बहुत बेस्ट है, मेरे पास तो था तो मैंने पहन लिया है, क्योंकि नाखून हमारे अंदर तक के काले हो जाते हैं, नेल्स हमारे ख़राब हो जाते हैं, उनमें कालापन भर जाता है तो वो अच्छा नहीं लगता। इस तरह का कोई ब्रश हो दोस्तों, मात्र पंद्रह रुपये का ये ब्रश है, बहुत अच्छा है। जिनके बाल सफ़ेद हैं वे इस ब्रश को ज़रूर खरीदें, बहुत अच्छा लगता है मुझे ये, क्योंकि लगाने में आसानी होती है, ना ग्लव्स पहनना पड़ता है। ये देखिए, तो अब मैंने आपको इसे लगा कर दिखा दिया है। थोड़ा बहुत जो स्किन में लग गया है वहाँ पर आप कपड़े से पोंछ लें। इसी तरह से आप अपने कुछ सफ़ेद बालों को छुपा सकते हैं, काला कर सकते हैं। बहुत बढ़िया नुस्खा है दोस्तों, बिना पैसा खर्चा किए। अब आप सोच सकते हैं इसमें मैंने क्या पैसा खर्च किया, कुछ भी नहीं किया, सिर्फ नारियल का पाउडर बनाकर रख लिया है एक डिब्बी में। तो जब भी हम लोग भी कहीं बाहर जाते हैं, मेरे भी कुछ कुछ बाल सफ़ेद हैं दोस्तों, अभी मैं अपने खुद के बाल पर आपको अप्लाई करके भी दिखाऊंगी कि किस तरह से मैं अपने सफ़ेद बालों को काला करती हूँ। ये देखिए, मेरे हस्बैंड खुद भी लगाकर बता रहे हैं, ऐसा नहीं कि किसी की आपको ज़रूरत पड़ेगी कि कोई इंसान आए और हमें लगाए। ये देखिए, आप ब्रश को ले लीजिए, हमें पता है पीछे की तरफ लगाना है, बहुत अच्छी तरह से लगाएं। आगे भी आपके सिर में जहाँ जहाँ बाल हैं आप लगा सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें दोस्तों, हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाला नुस्खा है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लग रहा हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही हो दोस्तों, तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। आप देख सकते हैं मेरे भी कुछ कुछ बाल सफ़ेद है, मैं खुद ही इसे आपको अप्लाई करके दिखा रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, कुछ कुछ बाल दिख रहे हैं आपको, पूरे सफ़ेद नहीं हुए हैं अभी मेरे बाल, पंद्रह बीस बाल तो दिख रहे हैं आगे से। तो बस इसी तरह से और मेरा काम भी हो जाता है। मैंने एलोवेरा में मिक्स करके जो लगा बनाया है उसे लगा रही हूँ। पाँच एक मिनट में एलोवेरा सूख जाएगा, बाल अच्छे ड्राई हो जाएंगे, आप कंघी कर लें तो सफ़ेद बालों की समस्या से हम निजात पा सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया ये तरीका है दोस्तों, सफ़ेद बाल जो हैं उससे आप बिल्कुल ही छुटकारा पा सकते हैं और इस नेचुरल हेयर डाई को ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, अब आपको लग रहा है ना दोस्तों, जहाँ जहाँ बीस पच्चीस बाल मेरे सफ़ेद थे वे बिल्कुल ही काले दिख रहे हैं।
बस ये है दोस्तों कि आप जब हेयर वॉश करेंगे तो ये निकल जाता है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि उस समय तो आपका काम हो गया, किसी भी पार्टी बाहर जाने से पहले आप इस तरह से अपने बालों को काला कर सकते हैं। आप कभी मेहंदी लगाते हैं दोस्तों तो मेहंदी में आप इसे ज़रूर मिक्स करें, एक चम्मच मेहंदी का कलर भी बहुत अच्छा आएगा जो आप बालों पर लगाएंगे, बालों का रंग बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए, तो मेरे हस्बैंड के बाल अब सूख गए हैं तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप देख सकते हैं कितने सफ़ेद थे ये बाल। तो बहुत कुछ तो काले दिख रहे हैं दोस्तों। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब आप देख सकते हैं सभी बाल करीब करीब उनके काले दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरह से हम घर पर ही बहुत आसानी से अपने बालों को काला कर सकते हैं और कोई भी हमने पैसा खर्च नहीं किया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें।